दोस्तों क्या आप अपने Android मोबाइल में यूट्यूब पर कुकिंग का चैनल चलाते हैं तो इस वीडियो का आप दिहान से जरूर देखिएगा क्यूंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत बहुत खास वने वाली है तो क्या आप अपने Android मोबाइल में यूट्यूब पर कुकिंग चैनल पर जो कुकिंग की आपकी वीडियो है आप उनको यूट्यूब पर जाके अपलोड करते हैं आप उनको वाइटी स्टूडियो एप में अपलोड करते हैं या आप गूगल कुरूम पर जाके वहाँ पर व कुकिंग चैनल है उस पर आप अपनी कुकिंग से रिलेटेड वीडियो आप कहां पर किस एप पर आप उसको अपलोड करें ताके आपकी वीडियो भी वाइरल हो जाए और आपका चैनल भी उस पर सेवर है असलाम अलेकुम दोस्तों मैं हूँ शेफ इरफान नवास और हमा के आप अपनी कुकिंग सेनल के कुकिंग की वीडियो आप यूट्यूब करें आप वाई टी स्टुडियो Chrome नजर आ रहा है यही Google Chrome आपने अपने मुबाइल पे इसको आपने क्लिक करने के बाद आप करते क्या है सबसे बड़ी गलती है आप यहां पर आप सर्च करते हैं YouTube.studio.com यहां पर आप सर्च करते हैं सर्च करने के बाद जब यह studio यहां पर Google Chrome का यहां पर open होते हैं तो यहां पर आप लोग अपनी वीडियो को upload करते हैं thumbnail, title, description करके आप अपनी वीडियो को upload करते हैं जो कि सबसे बड़ी आपकी गलती है आपने यह गलती नहीं करनी आपने दोस्तों आपको करना क्या है कि three dot पे उपर right side top पे आपको क्लिक करने है गुगल पे आपने यहां पर क्लिक करने के बाद new incognito tape second नमर पे आपके इस पर आपके पास खोलेगा यहां पे आपने उपर सर्च करने साचा टाइप web address यहां पे आपने youtube.studio.com यहां पे सर्च करने सर्च करने के बाद आपका studio खोलेगा, studio पे आपने अपनी वीडियो अपलोड करनी है, thumbnail, title, description सब कुछ आपने ready करके अपनी वीडियो को अपलोड कर देना है, तो यहां पे आपकी वीडियो भी growth करीगी और आपका channel 100% आपका save रहेगा, आपके channel को कोई problem किसी किसी की कोई problem भी आपको नहीं होगी, दोस्तों बात करेंगे, अभी कुछ setting है, दो तरह कि वो भी हम करेंगे, उपर three dot पे आपने top पे click कर देना है, next जहां पे नीचे setting पे click कर देना है, setting बाद आपको नीचे नज़र आएगा privacy and security, privacy and security पे आपने click करने के बाद सब से पहला clear browsing data, आपने जहां पे click कर देना है, जहां पे अगर all नहीं तो all time पे अपने click करके नीचे clear data कर देना है, यह हो गया, और उसके बाद नीचे आपका safe browsing उपर नीचे आपकी कहीं पे भी लिखोगा लेकर मेरे पास safe browsing जहां पे नीचे, आपका check standard production पे होगा लेकर आपने इसको हटा के enhance production प भी होगी है, तो आपने देख लिया कि आज की इस वीडियो हमने जे सीखा कि हम अपनी जो वीडियो है उसको कहां पे upload करें और यहां से आप अपने फिर इस वाइटी स्टूडियो को यहां से logout भी कर सकते हैं, चैनल को भी आप logout कर सकते हो, तो इस तरीके से आपका जो च जाती है, इसी तरीके से आप Google पे जाके राइट साइड टॉप पे आपने त्री डॉट पे क्लिक करने हैं, और सिंपली आपने कोगनीटो पे क्लिक करके यहां पे आपने अपना वाइट स्टूडियो ऑपन करना है, और यहां पे आपने अपनी वीडियो को upload कर देना है, थ दोस्तों, अमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, दोस्तों, अगर आप टिक टॉक पे यह वीडियो देख रहे हैं, तो टिक टॉक पे आपको यूटूब चैनल का नाम नज़रा रहा है, आप इस नाम को सर्च करके हमारे चैनल पे विजड कर सकते हैं और इस तरह की मालूम आती और आप कुकिंग से रिलेटेड आप कुकिंग कोर्स की वीडियो भी देख सकते हैं, दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेर करना मत बूलिएगा, दोस्तों इसी के साथ हमें अजाज़त चाहिए, नेक्स वीडियो में इंशालला जिंदाबाद